नमस्कार, आप देख रहे हैं Newz World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। बहुत स्वागत है आपका गुड morning news में। सबसे पहले बात करेंगे क्रिकेट की। जी हां, टेस्ट और टी ट्वेंटी सीरीज जीतने के बाद अब टीम इंडिया आज से शुरू हो रही तीन मैचों की वनडे सीरीज में भी जीत की अपनी लय को बरकरार रखना चाहेगी। टेस्ट और टी ट्वेंटी सीरीज में विराट सेना को पहले मुकाबलों में हार का सामना करना पड़ा था, लेकिन इसके बाद जोरदार वापसी करते हुए टीम इंडिया ने दोनों ही सीरीज अपने नाम की। वनडे सीरीज में भी टीम इंडिया का पलड़ा भारी दिख रहा है। टी ट्वेंटी सीरीज में टीम इंडिया को भले ही अपने स्टार गेंदबाज जसप्रीत बुमराह की कमी खली थी, लेकिन वनडे सीरीज में विराट सेना को गेंदबाजी विभाग में किसी तरह की परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। भुवनेश्वर कुमार वनडे सीरीज में लीड गेंदबाज होंगे। वहीं ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ वनडे सीरीज और हाल ही में इंग्लैंड के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज में शानदार प्रदर्शन करने वाले शार्दुल ठाकुर दूसरे गेंदबाज होंगे। इसके अलावा टीम में मोहम्मद सिराज, टी नटराजन और प्रसिद्ध कृष्णन जैसे बेहतरीन युवा गेंदबाज भी मौजूद हैं। भारतीय टीम के star allrounder Ravindra Jadeja one day series में भी टीम इंडिया का हिस्सा नहीं है। टेस्ट और टी ट्वेंटी सीरीज में उनकी कमी अक्षर पटेल ने पूरी की थी, लेकिन वनडे सीरीज में उन्हें टीम में शामिल नहीं किया गया। ऐसे में कप्तान विराट कोहली पहले वनडे में शानदार फॉर्म में चल रहे कृणाल पांड्या को डेब्यू का मौका दे सकते हैं। कृणाल काफी हद तक जडेजा की शैली के ही खिलाड़ी हैं। भारत के लिए 18 टी ट्वेंटी उन्होंने खेले हुए हैं। उनकी मौजूदा फॉर्म को देखते हुए वनडे टीम में शामिल किया गया है। इंग्लैंड मौजूदा विश्व चैंपियन है, लेकिन उसके लिए चीजें कुछ खास बेहतर नहीं है। तेज गेंदबाज जोफ्रा आर्चर चोटिल होने के कारण वनडे सीरीज से बाहर हो गए हैं। भारत और इंग्लैंड अभी तक दो ही शहरों में खेले हैं। इन्होंने पहले दो टेस्ट के लिए चेन्नई में तीन हफ्ते गुजारे, जबकि अहमदाबाद में करीब एक महीने का समय बिताया, जहां इन्होंने दो टेस्ट और पांच टी ट्वेंटी मुकाबले खेले हैं। अब पुणे के महाराष्ट्र क्रिकेट स्टेडियम में तीनों वनडे मैच खेले जाएंगे। अब देखना होगा कि वनडे सीरीज में टीम इंडिया क्या परफॉर्म करती है। मुकेश अंबानी के घर एंटीलिया के पास जिलेटिन के साथ स्कॉर्पियो खड़ी करने के मामले में एनआईए ने मुंबई पुलिस के एपीआई सचिन वाजे को गिरफ्तार किया था। उसी गिरफ्तारी के बाद एनआईए की एक टीम ने वाजे के ऑफिस को सर्च किया, जिसके बाद उन्हें वहां से कई चीजें बरामद हुई हैं। एनआईए का दावा है कि उसमें जो एक डायरी मिली है जो कई राज से पर्दा उठा सकती है। एनआईए के सूत्रों ने बताया कि उन्हें वाजे के ऑफिस से एक डायरी मिली है जिसमें पैसों के लेन देन के बारे में एंट्री दिखाई दे रही है और यहां एंट्री भी कोड वर्ड में की गई है। जांच एजेंसियों का मानना है कि ये उन पैसों के लेन देन का हिसाब किताब हो सकता है जिसे बार, रेस्टोरेंट और दूसरी एस्टेब्लिशमेंट के कलेक्ट किया जाता है। मुंबई पुलिस के पूर्व कमिश्नर परमबीर सिंह ने जो लेटर महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को भेजा था, उसमें उन्होंने आरोप लगाया था कि गृहमंत्री अनिल देशमुख ने वाजे और सोशल सर्विस ब्रांच के एसीपी संजय पाटिल को पैसे कलेक्शन के लिए कहा था। वाजे की गिरफ्तारी के बाद एनआईए के अधिकारियों ने सीआईयू के ऑफिस में 16 मार्च को रेड की थी। उन्हें वहां से लैपटॉप, मोबाइल, दूसरे इलेक्ट्रॉनिक गैजेट और कुछ डॉक्यूमेंट मिले थे। उसी रेड के दौरान एनआईए को वहां से एक डायरी भी मिली थी जिसमें पैसों के लेन देन की कई सारी एंट्री मिली थी। तो ऐसे में बड़ा खुलासा होने की उम्मीद है। और GoodMorningIndia में तीसरी और आखिरी खबर है अमेरिका से। अमेरिका के कोलोराडो प्रांत के बोल्डर में एक सुपरमार्केट में गोलीबारी हुई और गोलीबारी में एक पुलिस ऑफिसर सहित छह लोगों की मौत हो गई और एक संदिग्ध घायल हो गया है। ये जानकारी द वॉल स्ट्रीट जर्नल ने पुलिस अधिकारियों के हवाले से दी है। वहीं ये भी कहा जा रहा है कि मरने वालों की संख्या बढ़ सकती है। फिलहाल पुलिस जांच में जुट गई है। पुलिस के मुताबिक उनके पास गोलीबारी किए जाने के तुरंत बाद की कुछ डिटेल्स हैं। संदिग्ध को हिरासत में ले लिया गया है, वहां वो घायल है और उसे इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया है। वहीं पुलिस ने बताया कि अभी तक ये पता नहीं चल सका कि आरोपी ने गोलीबारी किस मकसद से की थी। पुलिस ने यह भी बताया कि बोल्डर के टेबल मेसा एरिया में स्थित किंग सुपर स्टोर में तीन बजे के करीब गोलीबारी की घटना हुई थी। फिलहाल पुलिस इस पूरे मामले की जांच पड़ताल में जुटी हुई है। वहीं बोल्डर पुलिस द्वारा ट्वीट भी किया गया है कि हमारे पास कई पीड़ित हैं जिनकी मौत हुई है। पीड़ितों में से एक बोल्डर पुलिस अधिकारी है। मीडिया को परिवारों की गोपनीयता का सम्मान करने के लिए कहा गया है। जांच जारी है। वहीं बोल्डर पुलिस विभाग के कमांडर केरी यामागुची ने संवाददाताओं को बताया कि क्राइम सीन से जांच शुरू कर दी गई है। उन्होंने कहा कि इस गोलीबारी में कई लोग मरे हैं और दुर्भाग्य से उनके डिपार्टमेंट का एक पुलिस अधिकारी भी मारा गया है। तो बेहद ही दुखद घटना है। फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए NEWZ World India.